तो फाइनली हम ऐड प्रोडक्ट कर चुके हैं, प्रोडक्ट ऐड हो रहा है और यहाँ पे प्रोडक्ट ये जो दिख रहा है ये भी स्टैटिक है, मतलब हमने इसको मेंशन कर रखा है फाइल में और वहां से ये उठ करके आ रहा है। ठीक, कौन सी फाइल में मेंशन कर रखा है, ये रहा प्रोडक्ट का पेज, यहाँ पे हमने ये लिख रखा है और यही लिस्ट लोड हो रही है। बट इन रियल सिनेरियो हमें ये लिस्ट नहीं लोड करना है, हमें ये डेटा डेटाबेस से चाहिए जहां पे हमने स्टोर किया है। तो क्या क्या स्टेप्स होंगी हमारी, क्या क्या हमें करना पड़ेगा इस चीज के लिए, ये देख लेते हैं। तो पहली स्टेप, सबसे पहली बात, डेटाबेस है हमारे पास, अब डीबी एग्जिस्ट करता है हमारा, ठीक। और क्या चाहिए हमें, बैकएंड चाहिए, है ना। हमें NodeJS पे हमने एक एपीआई NodeJS पे पिछली क्लास में हमने बना रखा है। हमने क्या किया उस पे कि फ्रंट एंड से, फ्रंट एंड से हमने डेटा भेजा है इसको और इसने ले जा करके डीबी में स्टोर कर दिया। ये प्रोसेस हम कंप्लीट कर चुके हैं, ठीक। अब हमें रिवर्स चाहिए। रिवर्स क्या चाहिए, ये अब ऐसे डीबी अपने से नहीं भेजेगा ना, डीबी अपने से डेटा भेज दे ऐसा नहीं होगा, ठीक। यहाँ से आपने भेजा, सेव हो गया, ठीक है। अब क्या करना है, अब हमें फ्रंट एंड से आवाज देनी है बैक एंड को कि भाई हमको डेटा चाहिए, ठीक, क्या I need data. Back end क्या करेगा, कहेगा ठीक है कौन सा डेटा चाहिए, कंडीशंस होती है। अभी नॉर्मली हम तो सीधे जाएंगे प्रोडक्ट का डेटा चाहिए, तो यानी कि एक एपीआई डेवलप करनी पड़ेगी, एक एपीआई डेवलप करनी पड़ेगी REST API, जो हम यहाँ से फ्रंट एंड से कॉल करेंगे डेटा लेने के लिए। मान लीजिए स्लैश प्रोडक्ट जो था, जो एपीआई थी हमारी, एंड पॉइंट नहीं चेंज होगा, एंड पॉइंट नॉर्मली नहीं चेंज करते हैं, ठीक। पिछली बार हम पोस्ट रिक्वेस्ट भेज रहे थे सेव करने के लिए, फेच करने के लिए हम गेट रिक्वेस्ट भेजेंगे, ठीक। अब क्या करेगा बैकएंड, क्या करेगा, जाएगा कहेगा भैया हमको प्रोडक्ट का डेटा दे दो। अब डीबी ये डेटा देगा इसको, ठीक, डीबी ये डेटा देगा और ये डेटा ये इसको रिस्पॉन्स में रिटर्न करेगा, ठीक। यानी कि इस पॉइंट से हम कॉल करेंगे इसको, कैसे कॉल करेंगे, हम फेच यूज करेंगे। पिछली बार हम देख चुके हैं फेच से कैसे कॉल करके डेटा आता है, ये भी चीज हम देख चुके हैं। हम फेच करेंगे, ये फेच रिक्वेस्ट यहाँ जाएगी, ठीक, ये एपीआई डीबी से डेटा ला करके हमें भेजेगा। तो फेच के देन ब्लॉक में जहां हमें डेटा मिलता है उस जगह पे हम किसी तरीके से वो डेटा अपने कंपोनेंट में लोड कर देंगे, ठीक। काम बहुत छोटा सा है बट इसमें छोटी छोटी सी ट्रिक है। आ, चलते हैं और देखते हैं कि क्या करना है। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली चीज ये कि कहाँ पर ये काम करना है मुझे, किस जगह पर हमको ये डेटा चाहिए। अगर मैं डेटा यहाँ लोड कर रहा हूँ प्रोडक्ट के पेज पे, तो इसी पेज पे ये, ये, ये यहीं पे डेटा चाहिए मुझे, ये लिस्ट नहीं चाहिए अब मुझे, ये लिस्ट नहीं चाहिए। तो मैं ये लिस्ट ऐसा करता हूँ कि ये हटा देता हूँ।
मैं कहता हूँ उस प्रोडक्ट में लिस्ट आनी चाहिए ना, इस प्रोडक्ट में लिस्ट होनी चाहिए। अभी हम जाएँगे तो हमारा पेज खाली हो चुका है प्रोडक्ट का, कुछ नहीं बचा, ठीक। तो यहाँ डेटा चाहिए आपको, तो उस हिसाब से आप यहाँ से फेच कॉल करेंगे। बट जिस जगह को हमें कॉल करना है वहाँ पे भी कुछ होना चाहिए। ये हमारा बैकएंड है अगर याद हो तो, ये हमारा प्रोडक्ट का मॉडल है जहाँ हमने डेटा स्टोर किया था, और ये हमारी ऐप डॉट जे एस है जहाँ पे प्रोडक्ट पे पोस्ट रिक्वेस्ट पे हम डेटा स्टोर कर रहे हैं। तो अब यहीं से शुरू कर लेते हैं कि इसी जगह पर app dot get Node JS पे REST APIs पूरा क्या होता है, कैसे होता है, सब पढ़ा चुका हूं, तो उस हिसाब से आपको चलना है, देख सकते हैं आप, ठीक। ऐप डॉट गेट, बाकी इन चीजों से आपको आइडिया लग जाएगा कि कैसे काम करते हैं, ठीक। तो ये असिंक रिक्वेस्ट है, ये कॉपी कर लेता हूँ यहीं से मैं, असल में मैं पूरा ही कॉपी कर लेता हूँ, ठीक। रिक्वेस्ट सेम आएगी, रिस्पॉन्स सेम रहेगा, ये मेथड चेंज हो गया है, पोस्ट की जगह गेट लगा रहा हूँ, ठीक। पहले हम बैक एंड वाला काम कर रहे हैं, बैक एंड वाला काम कंप्लीट करने के बाद फिर हम चलेंगे फ्रंट एंड वाले काम पे, ठीक। तो हमने कहा ट्राई रिजल्ट। अब क्या है, हम वेट, यहाँ क्या था, हम क्रिएट कर रहे थे, यहाँ हम क्या करने वाले हैं, फाइंड करने वाले हैं, और सारा डेटा हमने कहा प्रोडक्ट फाइंड कर लो, सारा डेटा ले आओ प्रोडक्ट का। तो अगर प्रोडक्ट का डेटा ला रहा हूँ तो उसको मैं प्रोडक्ट्स बोल देता हूँ, है ना, रिजल्ट तो नहीं है अब, ठीक। और सेंड जो कर रहे हैं यहाँ पे डायरेक्ट भी मैं सेंड कर सकता हूँ, मैं जेसन में भी लिख सकता हूँ, कैसे भी कर सकते हैं, ठीक। मैं यहाँ लिख देता हूँ ऐसे डेटा पे प्रोडक्ट्स, ठीक। ये ये रिजल्ट आप ही तैयार करते हैं कि आपको किस तरीके का रिस्पॉन्स भेजना है। एरर आएगी तो एरर चला जाएगा। ये एक एपीआई हमने बना लिए। चलते हैं पोस्टमैन ओपन करते हैं और देखते हैं कि ये एपीआई काम कर रही है कि नहीं कर रही, ठीक। यहाँ पे हम यूआरएल दे देते हैं, लोकल होस्ट, पोर्ट, किस पोर्ट पे चल रहा है मेरा ये बैकएंड, 3004 पे, ठीक, 3004 पे प्रोडक्ट, ठीक। हिट करके देखते हैं तो ये इसने हमें <clears throat> रिस्पॉन्स भेजा है, इसमें स्टेटस पे सक्सेस है और ये सारा डेटा आ रहा है, कुछ ज्यादा ही डेटा है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक। तो यानी कि बैकएंड हमारा कंप्लीट हो गया है जो कि डेटा फेच करके हमारे लिए लाएगा। अब हमें इस चीज को चल करके अपने फ्रंट एंड पे अटैच करना है, ठीक। चलिए चलते हैं फ्रंट एंड वाला पार्ट शुरू करते हैं। तो कैसे लेके आना है डेटा, तो अगर मैं रेफर करूं जरा सा पीछे जा करके जो हमने फेच रिक्वेस्ट भेजी हुई थी, हमने भेजा था फेच रिक्वेस्ट प्रोडक्ट के ऐड फॉर्म पे नहीं, आप सबमिट हैंडलर है, ये ऐड प्रोडक्ट हैंडलर पे, ठीक। Product list, add product form, ये रहा ऐड प्रोडक्ट पे। यहाँ हमने ये फेच रिक्वेस्ट भेजी, ठीक, उसी यूआरएल पे रिक्वेस्ट पोस्ट है, बॉडी भेजी थी, हेडर भेजा था, और आने के बाद हमने अपना नेविगेट कर दिया था इसको और कुछ नहीं किया था। तो मैं ये रिक्वेस्ट यहाँ से कॉपी कर रहा हूँ, ठीक, फर्क नहीं पड़ता, बड़ी छोटी सी रिक्वेस्ट है, पर ठीक है। ये मैं यहाँ ले आता हूँ प्रोडक्ट वाले पेज पे। आप भाई यहीं पे मुझे कॉल कॉल करना है। पहली बात कि बॉडी में कुछ नहीं भेजना है मुझे। मेथड मेरा क्या है, गेट है। गेट मेथड का केस बड़ा अच्छा होता है कि इस टाइम पे अगर हम चाहें तो हम इवन कुछ भी ना भेजें, ठीक। चाहूं तो यहाँ मैं गेट लिख दूं और चाहूं तो मैं कुछ भी ना लिखूं, ठीक। तो मैं अभी हटा रहा हूँ, जरूरत पड़ेगी तो देखा जाएगा, ठीक। तो ये गेट रिक्वेस्ट जाएगी, इस पर by default fetch method get request भेजता है। आने के बाद क्या करना है, तो आने के बाद क्या होगा, डेटा आ रहा होगा हमारे पास और हमको उसको ओपन करना है, उसके अंदर से, उस रिस्पॉन्स के अंदर से डेटा निकालना है। तो मैंने कहा भैया जो ये रिस्पॉन्स आएगा इसका जेसन रिटर्न कर दो, ठीक। इसका जेसन पार्स करेगा ना, जेसन में पार्स करना होगा। पिछली बार हमने इन चीजों पर भी डिस्कशन किया था। तो ये रिस्पॉन्स आने पर ये जेसन में पार्स कर दे किसी तरीके से, और जब ये पार्स कर देगा तो देन पे आ, वो लगा होता है, देन पे देन आप चेंज कर सकते हैं, ठीक। तो यहाँ पर हमें डेटा मिल जाएगा, और जब ये डेटा मुझे मिल जाए तो मैं क्या करूंगा, मैं कंसोल लॉग कर रहा हूँ, कंसोल लॉग कर, कर रहा हूँ अपने इस डेटा को, ठीक। देखते हैं कि क्या स्टेटस है, ठीक। ये ओपन कर दिया, यहाँ गया, प्रोडक्ट पे क्लिक करने जा रहा हूँ, या तो कुछ एरर आएगी या तो कुछ कंसोल लॉग होगा। एक ऑब्जेक्ट आ रहा है यहाँ पे, इस ऑब्जेक्ट के अंदर दो चीजें हैं, स्टेटस है और डेटा है। हमें याद है कि यहाँ पे दो चीजें थी, स्टेटस था और डेटा था। तो स्टेटस से हमें कोई मतलब नहीं, अभी हमें चेक नहीं लगाना है सक्सेस है कि एरर है। हम डेटा पे चलते हैं। डेटा में हमको दिख रहा है कि एक एरे है, इंडेक्स है पूरी, और उस इंडेक्स पर ये पूरा का पूरा एरे आ रहा है हमारे पास, ठीक। यानी कि डेटा में ये सारा डेटा आ रहा है, इंडेक्स ये जीरो वन टू, क्योंकि एक लिस्ट है, डेटा की एक लिस्ट है। यहाँ पे आप देख रहे होंगे एक लिस्ट है, ठीक। इसके अंदर ये ऑब्जेक्ट पड़े हुए हैं, हर ऑब्जेक्ट खुद में एक डेटा है, ठीक। यानी कि प्रोडक्ट की ये वो लिस्ट है जो हमें चाहिए थी, ठीक। तो अब आपको लगेगा कि काम तो हो गया है, काम तो हो गया। अब क्या करना है? तो अब शुरू होती है स्टोरी। यहाँ तक तो सब कुछ ठीक है, ठीक। अब स्टोरी शुरू होती है। स्टोरी ये है कि ये डेटा जो है, इस डेटा के अंदर जो डेटा है, मान लेते हैं data dot data, console log करके चेक भी कर लेता हूँ, हमें सिर्फ उस डेटा डॉट डेटा से ही मतलब है, सिर्फ ये डेटा चाहिए। ये तो मिल गया आपको data dot data. Data dot data क्यों लिखा? क्योंकि अंदर की भी डेटा है और ये नाम भी हमने डेटा रख दिया है, ठीक। अब बात ये है कि ये सेट कैसे करूं मैं यहाँ पे। ये प्रोडक्ट लिस्ट थी तो, तो मैं यहाँ सेट कर दे रहा था, ठीक। प्रोडक्ट लिस्ट थी तो मैं यहाँ सेट कर दे रहा था, कोई दिक्कत नहीं है। इस बार ये प्रोडक्ट लिस्ट नहीं है, तो जो क्वेश्चन है दिमाग में वो ये है कि how to set the data to component which is coming from backend और REST API. अभी तो आपको दिख रहा है कि कोई दिक्कत नहीं है सर, ये जो रिटर्न कर रहा हूँ, ये जो रिटर्न कर रहा हूँ, यहाँ से उठा लो, जहाँ ये डेटा आ रहा है, पहला दिख रहा होगा कि ये प्रोडक्ट लिस्ट में क्यों नहीं मैं सेट कर दे रहा हूँ। मैं इस प्रोडक्ट लिस्ट को ऊपर ले जाता हूँ, कर ही देता हूँ, सारी परेशानी समझ में आ जाएगी। आप सोच रहे होंगे कि जब ये डेटा आ रहा है तो मैं इस डेटा को यहाँ पे ऐसे product list is equal to data कर दूं, क्या दिक्कत है? चला जाना चाहिए प्रोडक्ट लिस्ट में डेटा और यहाँ पर डिस्प्ले हो जाना चाहिए। बट ऐसा कुछ हुआ नहीं, कोई डेटा नहीं आया। जहाँ कंसोल लॉग हो रहा था वहां से भी गायब हो गया हो, कोई डेटा नहीं आ रहा, कुछ कंसोल लॉग नहीं हो रहा। प्रोडक्ट लिस्ट में सेट कर रहे हैं, यहाँ क्यों नहीं दिख रहा है? अब आपको जाना है और कॉन्सेप्ट याद करना है। कॉन्सेप्ट आपसे ये कहता है कि भैया ये प्रॉमिस है, ये प्रॉमिस है। कैसा होता है? असिंक्रोनस होता है, ठीक। तो जब इसमें कंट्रोल आया हमारा, तो जिस टाइम पे आपने ये प्रॉमिस कॉल किया, सॉरी यहाँ तक, जिस टाइम पे आपने ये प्रॉमिस कॉल किया, इसने कॉल कर दिया, कॉल बैक का वेट नहीं करेगा, ये उसी इवेंट लूप में एग्जीक्यूट हो जाएगा। इवेंट लूप क्या होती है अगर नहीं पता है तो इससे आपकी इस बात पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, बट बेहतर है कि आप ये सारी चीजें जाके पढ़ें। काफी चीजें हम लोगों ने कवर कर रखी है NodeJS में, ठीक। तो मसला ये है कि ऐसे समझ लेते हैं कि ये पह-, ये ऑपरेशन चल रहा है, ये गया, ये लेके आया, सब कुछ हो रहा है। ये नीचे वाली लाइन ऊपर वाली लाइन का वेट नहीं करेगी क्योंकि यहाँ सारी चीजें असिंक्रोनस है, हम प्रॉमिस यूज कर रहे हैं। तो ये नीचे वाली लाइन इसने पहले ही लोड कर दिया जो इसके पास था, और इसके पास कुछ था नहीं, ब्लैंक लिस्ट थी, ठीक। तो अब हमें इसको कंट्रोल करना है, हम कैसे कंट्रोल करें? फिर क्या दिमाग में आता है कि ठीक है, अगर हम ऐसे प्रोडक्ट नहीं सेट कर सकते तो हम यहीं वापस भेज दें। ये जो रिटर्न है हमारा, इसको मैं ले चलूं और यहीं पे लगा दूं।
है ना। और ये जो डेटा डॉट डेटा है इसको उठा के यहाँ भेज दूं, हटा दूं ये रिटर्न, अब रिटर्न की जरूरत खत्म हो गई। बेहतरीन चीज, बिल्कुल। चलते हैं पेज पे अपने। ये आया मेरा प्रोडक्ट का पेज, अरे कुछ भी नहीं मिला, ठीक। ये थी परेशानियां जिनको डिस्कस करना जरूरी था। आ भी जाता तो कोई फर्क नहीं पड़ता, है ना, क्योंकि एक सही तरीका नहीं है हैंडल करने का। प्रोडक्ट का पेज लोड हो गया है, इसने कुछ रिटर्न नहीं किया, यह हवा में रुक गया, कहीं पहुंचा ही नहीं। और जब ये हल होगा तो मतलब बीच में अटका हुआ है, कुछ नहीं कर रहे हैं आप, ठीक। तो ये कोई सही तरीका नहीं है इस काम को करने का। तो अब हम चलते हैं सही तरीके की बात करते हैं। सही तरीके की बात ये कि जब इस पेज पे मैं आऊँ तो हर बार मुझे ये तो मिलना चाहिए, ठीक। अब इसमें डेटा मिलेगा कि नहीं ये सोचना है, और मिलेगा तो कैसे मिलेगा। तो अभी पहले तो हम ये काम कर देते हैं ताकि हमें ये पेज रिटर्न हो जाए। मेरा पेज चलने लगा, मेरा ठीक पेज चल रहा है। यहाँ आ रहा हूँ, ये प्रोडक्ट्स चार है, ठीक। तो कुछ ऐसा करना है मुझे, कुछ ऐसा करना है मुझे कि किसी तरीके से एक कोई फ्लैग ले लेना है, किसी तरीके से कि मुझे पता होना चाहिए कि ये फ्लैग की वैल्यू क्या है, मेरा कोई एक फ्लैग होना चाहिए, ठीक। मान लेता हूँ इज डेटा फेचिंग, एक ऐसा फ्लैग हो मेरा। अगर ये डेटा फेच कर रहा है, अगर ये डेटा फेच कर रहा है तो मुझे पता होना चाहिए कि मैं क्या रिटर्न करूंगा। मैंने कहा उस टाइम पे मैं इसको क्या रिटर्न करूंगा, एक डिव रिटर्न करूंगा और इससे कह दूंगा कि भाई करंट डेटा इज लोडिंग। मतलब इस टाइम पे आप एक जीआईएफ दिखा देंगे उसको, भाई एक लोड करती हुई इमेज चली आ रही है या कुछ भी, कुछ इस तरीके का कर दूंगा, ठीक। और मान लेता हूँ कि शुरू में इस डेटा फेचिंग जो है मेरा, इसकी वैल्यू ट्रू है। बहुत अच्छे से समझिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, इसलिए समझा रहा हूँ इसको, ठीक। जब ये मेरा डेटा लोड हो जाएगा, जब ये मेरा डेटा लोड हो जाएगा तब मैं इस डेटा फेचिंग को फॉल्स कर दूंगा, और जब ये फॉल्स हो जाएगा तो फिर से ये पेज लोड होना चाहिए, है ना। और उस टाइम पे ये प्रोडक्ट आ चुका होगा मेरे पास, तो मैं ये प्रोडक्ट लोड कर दूंगा, ठीक। तो अभी क्या आ रहा है, डेटा इज लोडिंग, यानी अगर मैंने यहाँ पे एक जीआईएफ लगाई होती तो जैसे आप प्रोडक्ट पे क्लिक करते आपको ये जीआईएफ चलती हुई दिख जाती। बट ये काम किस चीज के थ्रू करते हैं हम, ये काम हम स्टेट के थ्रू करते हैं। मतलब ये हमारी एक स्टेट होनी चाहिए थी, ये हमारी एक स्टेट होनी चाहिए थी। स्टेट जैसे ही चेंज होती है री रेंडरिंग हो जाती है। तो जब ये डेटा मैं फेच करना शुरू करता तो यहाँ पे मैंने इसको ट्रू कर दिया होता अपनी स्टेट को, तो यहाँ ये आता और ये लिख देता इस डेटा डेटा इज लोडिंग, या एक जीआईएफ को लोड कर देता। और जब मैं यहाँ कंप्लीट कर लेता तो मैं क्या करता, डेटा प्रोडक्ट्स में मान लेता हूँ, प्रोडक्ट्स में डाल देता और स्टेट को चेंज करता। जैसे ही मैं स्टेट को चेंज करता दोबारा ये लोड होता, इसकी वैल्यू बदलती, ये री रेंडर होता, री रेंडर होता, तो मैं इस डेटा फेचिंग की वैल्यू फॉल्स कर चुका होता। यहीं पे डेटा सेट करता और इसकी वैल्यू फॉल्स कर देता। तो क्या होता, इस बार ये इसमें जाता नहीं, तो ये नीचे वाला पार्ट लोड हो जाता और यहाँ पे मेरे सारे के सारे प्रोडक्ट पहुँच जाते। परफेक्ट। तो इंपोर्ट कर लेता हूं मैं use state, use state from react. ठीक है, स्टेट ले आया मैं, इससे थोड़ी मदद मिलने वाली है मुझे। ठीक, और जब तक कंप्लीट ना कर लूं तब तक बीच में कंप्लीट मतलब गायब नहीं होना, कंप्लीट एंड तक देखना है इस चीज को, समझना है कि कुछ कुछ ट्रिक्स है कि क्या कर रहे हैं इस चीज को लेकर के। ठीक, क्योंकि यहाँ पे एक चीज और याद रखने वाली बात है कि हम अपने कंपोनेंट को असिंक नहीं बना सकते। मतलब ये फंक्शन की तरह दिख रहा है, बट मैं इसको चाहूँ कि अब मैं इसी को असिंक फंक्शन बना दूं तो ऐसा नहीं होगा। मतलब आप इसको असिंक फंक्शन बना करके काम नहीं कर सकते हैं। ठीक, तो कंपोनेंट को असिंक नहीं बना सकते आप, उसको वैसे ही लेकर के चलना है आपको। ठीक, कंपोनेंट नॉर्मल ट्रेडिशनल फंक्शन की तरह ही रहेगा अभी, इसको असिंक बनाने की कोशिश मत कीजिएगा। ठीक, तो इसलिए देखिए यूज स्टेट किया हमने। ठीक, तो ये इस डेटा फेचिंग मुझे बनाना था, मैंने कहा ठीक है इस डेटा फेचिंग बना लेता हूँ और सेट इस डेटा फेचिंग मेथड बना लेता हूँ। दो चीजें निकल आएंगी इस यूज स्टेट से मेरे, यूज स्टेट। ठीक, अब बाय डिफॉल्ट वैल्यू क्या पास कर दूं, ट्रू पास कर देता हूं कि पहली बार जब मैं इस पेज पे आऊंगा तो मैं मानूंगा कि डेटा लोड हो ही रहा है, हमने उसको ट्रू लिया हुआ था। ठीक, अब मैं थोड़ी देर के लिए अपने react को बंद कर रहा हूँ, क्लियर कर रहा हूँ। ठीक, क्योंकि सिचुएशन आने वाली है बीच में जहां हम एक infinite loop में फंस सकते हैं, वो देखते जाना है। ठीक, और वहीं उसी चीज को चल करके हैंडल करना है। बात मेन मेन पॉइंट्स याद रखने हैं कि हम इस प्रोडक्ट यानी इस कंपोनेंट को असिंक नहीं बना सकते। जब असिंक नहीं बना सकते, हम यहाँ जबरदस्ती अवेट लगा करके वेट नहीं कर सकते। तो ऐसा नहीं कर सकता कि अब मैं यहाँ पे आऊँ असिंक का वेट यूज करूँ और उसका वेट करूँ और लोड करूँ, नॉट अ गुड अप्रोच, और ऐसा आप कर भी नहीं सकते। ठीक, अब हम स्टेट्स का यूज कर रहे हैं, देखते हैं कैसे करना है।
ये हमने सेट इज डेटा फेचिंग और इज डेटा फेचिंग दोनों स्टेट बना ली है। बेहतरीन। Is data fetching by default क्या है? ट्रू है। और बाय डिफॉल्ट अगर ये ट्रू है, हमें पता है कि क्या होगा, क्या होगा, यहाँ जाकर के इज डेटा इज लोडिंग दिखेगा, क्योंकि हमने इसको ट्रू सेट करके देख रखा है। तो यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है, ठीक। अब मैंने क्या किया, मैंने कहा यहाँ आऊंगा मैं, जब मेरा ये डेटा लोड हो जाएगा, जब मेरा ये डेटा लोड हो जाएगा, इसको मैं ऐसे बना लेता हूँ, क्योंकि यहाँ पर मैं अभी मल्टीपल ऑपरेशंस करना है। तो मैंने कहा कि मैं sorry set is data fetching, set is data fetching को क्या कर दूंगा, फॉल्स कर दूंगा, ठीक। तो अब इसमें फॉल्स सेट हो जाएगा और ये जहां यहाँ जा करके क्या होगा, फॉल्स सेट हो जाएगा, इसकी वैल्यू चेंज होगी, री रेंडर होगा और ये लोड हो जाएगा, ठीक। ये एक्सपेक्टेशन है हमारी, ये एक्सपेक्टेशन है हमारी। मैं इसको स्टार्ट कर दे रहा हूँ, बेहतरीन, बिल्कुल ठीक। ये एक्सपेक्टेशन थी, मैं प्रोडक्ट के पेज पे गया, मैंने क्लिक किया और कुछ मुझे दिखा नहीं। यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है, ना दिखने का रीजन है हमारे पास, ना दिखने का रीजन ये है कि इसमें कुछ है नहीं, ठीक। तो मैं यहाँ से ये वाली डिव कॉपी कर लाता हूँ, क्यों ये वाली डिव नहीं कॉपी करता हूँ, कुछ भी लिख देता हूँ यहाँ पे, ठीक, ताकि हमें पता चल जाएगा कि विथ डेटा कि यहाँ आ गए हैं, ठीक, विद डेटा। यानी पहली बार जब आया होगा तो, तो अब हम देख पाएंगे कि नहीं उस चीज को, बहुत फास्ट देखना है। देख रहे हैं दोनों चीज लिख रहा है, ठीक, डेटा इज फेचिंग और विथ डेटा, यानी कि ये बेहतरीन एकदम अच्छा सा चल रहा है और सब कुछ काम कर रहा है। सिर्फ हमको ये डेटा निकाल करके लाना है, अब सिर्फ हमको ये डेटा निकाल करके लाना है, किसी तरीके से सेट करना है इस डेटा को, ठीक। साथ में ये जो मेरे प्रोडक्ट्स आ रहे हैं बैकएंड से, इनको मैं किस तरीके से हैंडल करूं, इनको मैं किस तरीके से हैंडल करूं, ये भी देखना है हमें, ठीक। इसको मैं वापस से हटा दे रहा हूं, ठीक। ये विद डेटा अभी हटा देंगे चल करके। अब आगे बात करते हैं, ठीक। इसको कैसे हैंडल करूंगा, तो क्या हम एक ही पेज पे मल्टीपल स्टेट्स यूज कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। तो अगर स्टेट्स मल्टीपल यूज कर सकता हूं तो यहाँ पे मैं प्रोडक्ट्स लिख दूं, तो यहाँ पे मैं लिख दूं set products is equal to use state, शुरू में एम्प्टी लिस्ट रख लेता हूं, ठीक। तो इससे क्या होगा कि एक एम्प्टी लिस्ट इनिशियलाइज हो जाएगी जो प्रोडक्ट में थी, ठीक। यानी अब जब मुझे यहाँ प्रोडक्ट मिल जाएगा, यहाँ जब प्रोडक्ट मिल जाएगा, अभी कुछ दिखा देखना है, अभी भी अभी कहानी खत्म नहीं हुई है, ठीक। तो जब यहाँ प्रोडक्ट मिल रहा है, इसको फेचिंग को फॉल्स करने से पहले या फेचिंग को फॉल्स करने के बाद क्या करता हूँ कि ये सेट प्रोडक्ट्स में जाता हूँ, सेट प्रोडक्ट्स में जाता हूँ और जा करके ये जो डेटा डॉट डेटा था लोड कर देता हूँ। डेटा डॉट डेटा कंफ्यूज नहीं होना है, मतलब इस डेटा का कुछ भी नाम रख सकते हैं, इसका नाम रख सकते हैं डेटा रिस्पॉन्स डेटा, ऐसे इसका नाम रख सकते हैं रिस्पॉन्स डेटा। तो मैं कह सकता हूँ कि रिस्पॉन्स डेटा डॉट डेटा, ठीक। और कंफ्यूजन हो तो हम वहां से उसको एक बार और दिन लगा करके एक बार और रिटर्न भी करा सकते हैं। बेहतरीन, ये आ गया हमारे पास, ठीक। सेट भी हो रहा है रिस्पॉन्स डॉट डेटा में, और यहाँ जहां हम प्रोडक्ट्स भेज रहे थे वहां पे प्रोडक्ट्स जा रहा है, री रेंडर हो रहा होगा। चलें पेज पे जरा क्या हो रहा है, एक बार मैं कंसोल भी खोल लेता हूँ, क्या हो रहा है ये। रीलोड करता हूँ, प्रोडक्ट्स पे क्लिक करता हूँ, क्या है, कुछ चल रहा है, कुछ दिख रहा है, विथ डेटाज लिख करके यहाँ आ रहा है, ये देख रहे हैं आप, है ना। और ये नो इमेजेस, नीचे इमेजेस आ रही हैं, ठीक है, कुछ वो उसकी इमेज करप्ट होगी, इमेज नहीं आ रही होगी इसकी, इसकी इमेज भी चेंज करनी पड़ेगी हमको, जिसकी इमेज नहीं आ रही है। कौन है जिसकी इमेज नहीं आ रही है, ब्राउन सिटी टूर, ठीक। तो जरा मैं इसकी डीबी में इमेज चेंज करके आता हूँ। हाँ, तो ये इसकी जो इमेज का यूआरएल था उसमें गलती हो गई थी। बेहतरीन, ये लोड होकर क्या आ रहा है मेरे पास। कंसोल फिर से खोल लेता हूँ, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं, फिर किसी इमेज के साथ ही परेशानी होगी, कोई दिक्कत नहीं है, छोड़ देते हैं, ठीक। Server response with status code 404, drive dot Google dot com, ये drive dot Google dot com ना खफा हो गया है हमसे, ठीक। क्यों खफा हो गया है बताता हूँ, और चलते हैं देखते हैं कि क्या हो रहा है। और ये देखने के लिए एक काम करता हूँ, यहाँ बैकएंड पे जा रहा हूँ, इसको ब्रेक कर रहा हूँ मैं, ठीक, इसको ब्रेक कर रहा हूँ। और ये जो प्रोडक्ट्स मैं गेट कर रहा था, यहाँ पे मैं एक कंसोल लॉग लगा रहा हूँ, ठीक। सब कुछ ठीक चल रहा है, पेज भी मेरा लोड हो रहा है, सब कुछ लोड हो रहा है, मुझे कुछ चीजें देखनी है। मैं लिख दे रहा हूँ प्रोडक्ट फेचिंग, लगा दिया, इसको क्लियर कर रहा हूँ, कुछ नहीं लिखा है यहाँ पे, स्टार्ट कर दिया इसको, ठीक। यहाँ पे ये अपना प्रोडक्ट वाला पेज है मेरा, जहाँ ये प्रोडक्ट फेच कर रहा होगा। और जब भी यहाँ पर आ, सही जगह लगाया है ना, हाँ, प्रोडक्ट फेचिंग गेट रिक्वेस्ट पे यहाँ लगा रखा है। जब वो वहां से यहाँ फेच करने के लिए आएगा प्रोडक्ट, हमको पता चल जाएगा कि हाँ ये गया और प्रोडक्ट फेच कर रहा है और ये क्या हुआ। ये ट्रिक थी जो मैंने कहा था कि एंड में हम चल करके देखेंगे कि क्या चल रहा है और क्यों गूगल ड्राइव नाराज हो गई। मैं इसको पहले तो ब्रेक कर दे रहा हूँ, गूगल ड्राइव बिल्कुल खफा हो जाएगी आपसे। जब हुआ क्या, पहले तो दो तीन बातें जरूरी सी याद रखने की। पहली बात कि कभी भी इनफाइनाइट रिक्वेस्ट नहीं भेजते किसी भी सर्वर पे, चाहे डीबी पे, चाहे सर्वर पे, चाहे REST API पे, चाहे गूगल पे, गूगल ड्राइव पे, कहीं भी आप इनफाइनाइट रिक्वेस्ट नहीं भेजते। तो मैं गूगल ड्राइव की एक इमेज लोड कर रहा हूँ, मैं रिक्वेस्ट भेज रहा हूँ, इमेज लोड हो रही। अगर मैं एक इनफाइनाइट रिक्वेस्ट भेजूं, बार बार इमेज लोड करूं, बार बार लोड करूं, हिट जा रही है, इनफाइनाइट हिट जा रही है, तो ड्राइव डाउन हो जाएगी। क्या करेगी वो, मुझे ब्लॉक कर देगी पहले ही। किसी भी सर्वर पर, पेड सर्वर पे भी आप इनफाइनाइट रिक्वेस्ट नहीं भेज सकते, वो आपको ब्लॉक कर देगा। तो यहाँ क्या हुआ, ये फेच रिक्वेस्ट बार बार product fetching, product fetching, product fetching क्यों चल रहा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। क्योंकि होना क्या था, फ्रंट एंड पे मैं प्रोडक्ट के पेज पे गया, बैक एंड के पास मैं गया, बैक एंड ने डेटाबेस से कहा भैया हमको डेटा दे दो, इसने डेटा दिया, इसने मुझे दे दिया। तो मैसेज कितनी बार आना चाहिए था, एक बार आना चाहिए था, और मैसेज इनफाइनाइट टाइम आ रहा है। इनफाइनाइट ही कहेंगे ना, अगर ब्रेक ना करता तो ये आता ही रहता, हिट करता ही रहता। गूगल ड्राइव, डेटाबेस सब कुछ लगातार हिट होते और वो इनफाइनाइट रिक्वेस्ट है मेरी। ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है हमारे सिनेरियो में। क्यों बन रहा है ये सिनेरियो, देखिए देखना और जानना इसीलिए बहुत जरूरी है। तो ये हमारा फ्रंट एंड वाला पार्ट है, React वाला, जो रिक्वेस्ट भेज रहा है। तो जरा इसको समझते हैं और देखते हैं कि क्या रिक्वेस्ट भेज रहा है। और ये मैं ब्रेक कर रहा हूँ, इसको बंद कर रहा हूँ, ठीक। ये पेज है, क्या सिनेरियो बना हमारे पेज का, सब कुछ परफेक्ट चल रहा है, पेज लोड भी हो रहा था, हमने वो फोर नॉट फोर देखा गूगल का, खफा हुआ था वो हमसे, गुस्सा हो जाएगा ना कि इनफाइनाइट रिक्वेस्ट भेज रहे हो, कह देगा नहीं है डेटा, जाओ। सही बात। तो क्या हुआ, ये कंपोनेंट है एक, हम React को जानते हैं कि जब भी स्टेट चेंज होती है तो वो कंपोनेंट को री रेंडर करता है। ये बात हम पढ़ चुके हैं और हम जानते हैं कि जैसे ही एक स्टेट चेंज होगी ये री रेंडर करेगा। इतनी बात एकदम दिमाग में बैठ गई है। तो आए यहाँ पे, स्टेट्स इनिशियलाइज हुई, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। एक फेच रिक्वेस्ट गई, ठीक, ये फेच रिक्वेस्ट जब गई होगी तो वो असिंक्रोनस है, ये रिक्वेस्ट चली गई अपना, गई, कोई दिक्कत नहीं है, ये आगे बढ़ गया, यानी कि स्टेप one two three four, four पे ये अंदर चला गया, अब वो बाद में आएगा, बट कंट्रोल आगे आ गया, कंट्रोल यहाँ पहुंच गया है। तो फिफ्थ स्टेप पे क्या हुआ, इसने देखा कि क्या इस डेटा फेचिंग, इस डेटा फेचिंग क्या है, ट्रू है, तो पता चला हाँ भाई ये ट्रू है स्टेट इसकी। इसने कहा डेटा इज लोडिंग, प्रिंट हो गया जा करके डेटा इज लोडिंग।
कोई दिक्कत नहीं है। कंप्लीट। अब ये फेच गया हुआ था, ये बैकएंड के पास गया, डेटा आया, आने के बाद यहाँ पे डेटा आपने पार्स किया, पार्स करने के बाद जब रिस्पॉन्स का डेटा मिल गया तो आपने कहा set is data fetching false, कि डेटा फेच हो चुका है, आपने एक स्टेट चेंज करी। साथ में आपने क्या किया, कहा कि दोनों बार ही री रेंडर होगा, इस बार भी री रेंडर होगा, इस बार भी री रेंडर होगा, ठीक, स्टेट जब भी चेंज होगी, बट हमें कोई दिक्कत नहीं, हम इसको फॉल्स कर चुके हैं और करने के बाद हमने कहा भैया प्रोडक्ट ये मेरा सेट कर दो। जब इसने ये काम किया तो क्या हुआ, ये कंपोनेंट मेरा री रेंडर हुआ। जैसी आया रेंडर हुआ तो स्टेट चेंज हुई, जैसी स्टेट चेंज हुई री रेंडर हुआ, तो ये प्रोडक्ट फिर से री रेंडर होगा। री रेंडर होगा का मतलब क्या है, छोटे में समझिए कि ये फंक्शन प्रोडक्ट कॉल हुआ, ये चला, ये चला, इसने ये प्रिंट किया, ठीक। प्रिंट करने के बाद आपने जैसे यहाँ स्टेट चेंज करा, फिर से ये प्रोडक्ट कॉल हुआ, फिर से ये प्रोडक्ट कॉल हुआ, है ना, स्टेट चेंज हुई, फिर से ये प्रोडक्ट कॉल हुआ, फिर से जब ये प्रोडक्ट फंक्शन कॉल होगा, फिर से ये लेड लोड होगा, फिर से ये स्टेट चेंज करेगा, फिर से ये आगे बढ़ेगा, सारा काम फिर से करना पड़ेगा, फिर से ये फेच फंक्शन को कॉल करेगा, फिर से इसने फेच को कॉल कर दिया, तो वो बैकएंड के पास फिर एक पहले एक रिक्वेस्ट गई थी, फिर से एक रिक्वेस्ट गई फेच करने की डेटा, फिर ये नीचे आया, अपना सारा काम किया, तब तक फेच फिर से वापस आ गया डेटा लेकर के, डेटा फिर आया, फिर से ये रीलोड हुआ, फिर से आपने फंक्शन को कॉल किया। तो बार बार आप यहाँ स्टेट चेंज कर रहे हैं और चेंज करके प्रोडक्ट फंक्शन को फिर कॉल करते रहे। तो ये एक इनफाइनाइट लूप है। फिर प्रोडक्ट में आप जब अंदर आ रहे हैं, इसको इनिशियलाइज कर रहे हैं, फिर यहाँ आ रहे हैं, फिर आप कॉल कर रहे हैं प्रोडक्ट को, क्योंकि जब स्टेट चेंज हो रही तो री रेंडर हो रहा, तो ये एक इनफाइनाइट लूप क्रिएट हो गई। यहाँ से ये स्टेट चेंज हो रही, इसको कॉल कर दे रही, फिर ये अंदर आ रहा, फिर इसको इनिशियलाइज कर रहा, फिर ये। तो अब आपको प्रोडक्ट दिखने लगा था क्योंकि ये स्टेट फॉल्स हो गई थी, प्रोडक्ट लोड हो गया था, पेज पे दिख रहा था, और ये एक इनफाइनाइट लूप में फंस चुका था। और ये बार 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 जो इनफाइनाइट लूप गई है, उस इनफाइनाइट लूप से डेटाबेस, बैकएंड, REST API सबने आपको ब्लॉक करना शुरू कर दिया। तो ये एक बहुत ही खराब अप्रोच है। हमें इस चीज को ऐसे हैंडल करना पड़ेगा कि जब ये पेज पहली बार लोड हो, जब भी हम इस पेज पे प्रोडक्ट पे क्लिक करें या पहली बार आए, तो उस वक्त तो ये फेच कॉल हो। बट एक बार अब इसने स्टेट चेंज कर दी, इसको फॉल्स कर दिया और यहाँ पहुंच गए, अब ये कॉल नहीं होना चाहिए। क्लियर? ये चीज चाहिए है मुझे। तो अब इस चीज को अचीव मैं कैसे करूं, क्या करूं मैं? तो मुझे तो ये दिखा कि भैया इज फेचिंग अगर ट्रू है तो यहाँ अंदर जा रहा। मैंने कहा ठीक है, अगर इज फेचिंग ट्रू है, क्या मैं इसको इसी को चेक लगा दूं, तो अगली बार ये फॉल्स हो जाएगा, स्टेट चेंज हो जाएगी, ये कॉल नहीं होना चाहिए, ये कॉल नहीं होना चाहिए।
सही है? मैंने कहा कि इस डेटा फेचिंग अगर ट्रू है तो अंदर जाओ फेच करो, और उसका फॉल्स कर देगा, फॉल्स कर देगा तो फिर अंदर नहीं जाएगा। ट्रिक ट्राई करते हैं, है ना, पेज को फॉर्मेट चलिए बाद में कर देंगे। मैंने कहा चलिए चलते हैं, न्यू टर्मिनल इसका भी खोलते हैं और न्यू टर्मिनल अपने बैकएंड का भी खोलते हैं। तैयार रहना है इस बार हमें। जैसे इनफाइनाइट ये प्रिंट करने लगेगा हमें आकर के इसको रोक देना है, है ना। गए यहाँ पे npm start, react start हुआ, पेज खोला, पुराना वाला बंद कर दे रहा हूँ। अभी तक ठीक है सब, कोई दिक्कत कहीं नहीं है। प्रोडक्ट पे गया मैं, प्रोडक्ट फेचिंग, ठीक, फेच करके लाया और यहाँ पे प्रोडक्ट मेरा लगा दिया। स्टेट चेंज हो गई होगी, स्टेट चेंज हो गई है। ये जो नहीं आ रहा है इमेजेस, ये यूआरएल की वजह से नहीं आ रहा है। मैंने एक आध यूआरएल ठीक कर दिया है ब्राउन सिटी वाला, यूआरएल टाइप करने में डेटाबेस में गड़बड़ है, बट बाकी ठीक है, आ रहा। और एक बार गया ले आया और दोबारा आया तो क्या हुआ, स्टेट चेंज हो गई इसकी। स्टेट चेंज हो गई तो फॉल्स है, अब फॉल्स है तो अंदर नहीं जा रहा है, अब ये फॉल्स है तो अंदर नहीं जा रहा है। वापस से मैं अगर इस पर क्लिक करूं तो कॉन्टेक्ट पे गया, प्रोडक्ट पे आया, क्या फिर गया ये बैकएंड के पास गया, दोबारा हमने उसको री रेंडर किया, क्लिक किया अलग से, प्रोडक्ट पे आए, इनिशियलाइज हुआ, इस फेचिंग एक बार प्रोडक्ट फेच कर लिया, फिर नहीं गया। बेहतरीन काम कर रहा है, सही है। एक सॉल्यूशन मिला हमें कि एक जुगाड़ हम इस तरीके से लगा सकते हैं। इस जुगाड़ के लगाने से हमारा काम हो गया, बट ये जुगाड़ है ना, not a perfect way of doing this, ठीक। तो जुगाड़ नहीं लगाएंगे, ठीक, करके दिखा दिया। बहुत से सॉल्यूशन हमारे दिमाग में इस तरीके के आते हैं, तो हमारे पास एक सही सॉल्यूशन होना चाहिए इसके लिए। मैं तब तक बैकएंड बंद कर रहा हूँ अपना, ताकि हम स्पैम ना करें गूगल ड्राइव को और MongoDB को, किसी को भी स्पैम ना करें, ठीक। कभी भी REST API बैकएंड किसी को स्पैम नहीं करना चाहिए। तो ये मैंने यहाँ से हटा दिया और ये भी हटा दिया, ठीक। तो react का क्या तरीका है, react क्या कहता है हमसे कि ऐसी सिचुएशन को कैसे हैंडल करो। तो react की भी कंडीशन लगाने का कोई ना कोई तरीका होगा, तो उस कंडीशन को लगाने में जो हमारी मदद करने वाला है हुक, उसका नाम है useEffect. React का ही है, यूज करते हैं और देखते हैं कि किस तरीके से ये हमारी यहाँ पे मदद करेगा। जबरदस्त चीज है ये। दरअसल इस सिनेरियो में तो हमने इसको हैंडल कर लिया एक ट्रिक लगा करके, हर सिनेरियो नहीं हैंडल होगा। बहुत सी जगह पे ऐसे होगा कि मल्टीपल स्टेट के बेसिस पे, कंडीशंस के बेसिस पे चीजें बदल रही होंगी, तो वहां आप हर जगह ये स्टेट लगा लगा करके जुगाड़ नहीं लगाएंगे, ठीक। तो एक परफेक्ट वे होना चाहिए किसी भी काम को करने का। मैंने कहा इंपोर्ट useEffect, from react. मैंने कहा भैया हमको useEffect दे दो, ठीक, और इस useEffect से मुझे कंट्रोल करना है, इस useEffect से मुझे इसको कंट्रोल करना है। तो ठीक है, चलते हैं। useEffect में आप कंडीशन प्रोवाइड कर सकते हैं, बहुत से तरीके हैं इसके। तो useEffect में दो आर्गुमेंट होंगे हमारे पास। पहला आर्गुमेंट हमसे ये कहेगा कि क्या करना है। मैंने कहा पहला आर्गुमेंट एक कॉल बैक दे दिया, क्या करना है। दूसरा आर्गुमेंट क्या कहता है, देख रहे होंगे react effective call back, call back मतलब एक फंक्शन, एक कॉल बैक पास कर रहा हूं, उसके अंदर बताऊंगा क्या करना है। डिपेंडेंसीज पास कर सकते हैं, react की डिपेंडेंसीज पास कर सकते हैं, अनडिफाइंड दे सकते हैं, कुछ नहीं देंगे तो अगर कुछ भी ना दूं तो हर बार कॉल हो जाएगा, कुछ भी ना दूं तो हर बार कॉल हो जाएगा, तो उससे हमारा मसला हल नहीं होगा, हमारा इशू नहीं सॉल्व होगा। हमें इसको कंट्रोल करना है। हम देख रहे हैं कि यहाँ पे react की डिपेंडेंसीज पास कर सकते हैं और डिपेंडेंसीज कैसी, लिस्ट पास कर सकते हैं। तो ये इसने हमें सिखा दिया कि भैया यहाँ पे लिस्ट पास करो, एक लिस्ट पास कर देंगे यहाँ पे। अब इस लिस्ट में अगर आप लिखते जाएंगे, इवन आप फंक्शन पास कर दें, आप स्टेट पास कर दें कि भाई पिछली बार इसकी वैल्यू क्या थी तो आगे क्या होगी, इसको डेप्थ में समझेंगे इसको। आज हम इसको अभी डेप्थ में नहीं जाएंगे इसके, बट इसको किसी लाइव क्लास में अगले किसी वीडियो में डेप्थ में समझेंगे कि क्या क्या कर सकते हैं इस useEffect के साथ। बहुत पावरफुल चीज है। आज तो बात यह है कि पहली बार जब आए कुछ तो कंडीशन होनी चाहिए, पहली बार इसके अंदर जाए और दोबारा ना जाए, ठीक। और पहली बार जब जाए, पहली बार जब जाए तो ये फेच कर ले, ठीक। और जब पहली बार इसके अंदर जा रहा है, जब भी इसके अंदर जा रहा है उस टाइम पे, उस टाइम पे ये सेट फेचिंग है इसको ट्रू कर दे, इसको ट्रू कर दे। जब मैं इसके अंदर जाऊं तो ये ट्रू हो जाए, जब भी मैं इसके अंदर जाऊं, मतलब अगर मैं अभी का केस में हमें दिक्कत नहीं होती, बट अगर हम एक कंडीशन रखते हैं यहाँ पे कब जाए कब ना जाए, तो जब भी जाएगा, जब भी ये डेटा लेने के लिए जाएगा तो इसको फेचिंग को ट्रू कर दूंगा। हमारे केस में चल जाता बट एक कॉन्सेप्ट समझ रहा है, ठीक। ट्रू कर दूंगा तो ये रुक जाएगा, ये ट्रू हो जाएगा, फौरन ये डेटा इज लोडिंग जीआईएफ दिखने लगी जब भी आप अंदर गए, ठीक। जब आपने डेटा फेच कर लिया, फेच करके निकाल करके सब सेट कर दिया, तो आपने इसको फॉल्स कर दिया, ये फॉल्स हो जाएगा। और अब ये जो आपने सिंपल सी एम्प्टी लिस्ट पास कर दी है, ये एम्प्टी लिस्ट इसको ये बताएगी, पहली बार तो अंदर जाने देगी, दोबारा जब आएगा तो उस लिस्ट में चेक करेगा, उस लिस्ट में चेक करेगा कि पिछली बार की कंडीशन जो थी वो क्या कहती है। ये लिस्ट खत्म हो चुकी होगी, आपके पास कोई इसमें कंडीशन नहीं होगी, भाई हमने एक के ऊपर एक डिपेंडेंसी के ऊपर डिपेंडेंसी लिस्ट दी होती, एक एक डिपेंडेंसी के हिसाब से चेक करता, कैसे होता है ये चीज बाद में समझेंगे। अभी आपको ये समझना है कि ये एम्प्टी लिस्ट हमारा काम कर देगी।
और यहाँ पे हम डिपेंडेंसीज पास कर सकते हैं। क्या होती हैं डिपेंडेंसीज, कैसे होती हैं, वो बात की बात है, ठीक। चलिए चल करके देखते हैं कि क्या इसने हमारे लिए कुछ किया या कुछ भी नहीं किया। इसके लिए क्या करना पड़ेगा, मुझे बैकएंड चलाना पड़ेगा जरा। परफेक्ट, अगर हम कुछ मिस नहीं कर रहे होंगे उसमें तो हमें दिख जाएगा ये। और यहाँ प्रोडक्ट के पेज पे जाऊंगा मैं, डेटा इज लोडिंग। चलिए देखते हैं क्या मिस कर रहे हैं हम। ठीक है, ये कुछ भी नहीं मिस कर रहे थे हम, सब कुछ परफेक्ट है। लोड होने में इसने टाइम लिया पेज ने, इमेजेस की क्वालिटी की वजह से, ठीक। तो बिल्कुल जबरदस्त कोड है, ठीक। ये एम्प्टी कंडीशन है। अब देखना यह है कि बस ये infinite loop ना हो, तो यहाँ पे ये infinite loop नहीं है। चेक करने के लिए मैंने क्लिक कर दिया था प्रोडक्ट पे। जब भी मैं प्रोडक्ट के पेज पे आऊंगा, एक बार ये कॉल जाएगी यहाँ पे, प्रोडक्ट इज फेचिंग, और ये ला करके लोड कर देगा। इमेजेस को कैश कर लेती हैं तो बाद में जल्दी चलने लगता है, ठीक। तो वो लोड नहीं हुआ था, सिर्फ पेज वेट कर रहा था वो, ठीक। तो ये चीज हमने देख ली कि कैसे काम करेगा। यहाँ पे आप डिपेंडेंसी दे सकते हैं, वो डिपेंडेंसी आपके लिए काम करना स्टार्ट कर देंगे, ठीक। परफेक्ट चल रहा है। आगे चलते हैं और देखते हैं कि आगे हम क्या कर सकते हैं।